नमस्कार दोस्तों, welcome back to AKRITI. आज मैं आप लोग को अपना बालकनी गार्डन दिखाने जा रही हूँ, जिससे मैंने घरों के वेस्ट चीज़ों से सजाया है। आज मैं वेस्ट मटेरियल पर ही वीडियो लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने गार्डन में यूज़ करके अपने गार्डन को सुंदर लुक दे सकते हैं। और ये सारे वेस्ट मटेरियल्स आपको अपने घरों में आसानी से मिल जाएँगे। ज़रूरी नहीं कि आप मार्केट से कॉस्टली पॉट्स लेकर आएँ, तभी आप अपने गार्डन को खूबसूरत लुक दे सकते हैं। ये बिल्कुल गलत है। आप छोटी सी छोटी चीज़ों को अपने हाथों से खूबसूरत बना सकते हैं और अपने गार्डन को सजा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और वीडियो आगे देखने से पहले आप इस चैनल को subscribe कर दीजिए अगर न्यू है तो, और बेल आइकन भी दबा दीजिए जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए एक एक करके मैं सारे अपने बालकनी आपको दिखाती हूँ किस तरह मैंने वेस्ट चीज़ों से अपने गार्डन को सजाया है। ये देखिए, दोनों पॉट भी वेस्ट मटेरियल से ही बनाई हूँ। ये पानी का मटका था जो लीक हो रहा था, तो मैंने इसे प्लांटर का रूप दे दिया। इसमें मैंने मधुमालती का प्लांट लगा दिया है और मैंने इसमें एक बटरफ्लाई का डिज़ाइन बना दिया है। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। अब ये देखिए, ये भी एक प्लास्टिक का ड्रम है। इसमें मैंने अलमंडा का प्लांट लगा रखा और बहुत ही अच्छा डेवलप हुआ है। इसमें भी मैंने कुछ डिज़ाइन बना दिया है। आप अपने मनपसंद से डिज़ाइन बना सकते हैं। ये पॉट भी बहुत पुराना है और थोड़े बहुत कहीं से टूट गए हैं, तो इसे मैंने पेंट करके नया लुक दे दिया है। आप जैसा चाहे वैसा डिज़ाइन बना सकते हैं। ऊपर का टूटा हुआ को मैंने कवर करने के लिए वहाँ पे एक छोटा सा डिज़ाइन दे दिया। अब ये देखिए, ये मेरा छोटा सा मग है जिसमें क्रैक आ गया था, तो मैंने इसमें जेड प्लांट लगा दिया है और ये बिना ड्रेनेज का लगाया हुआ है और कितना अच्छा ड्रेनेज के बिना भी डेवलप हो रहा है। इस तरह आप बिना ड्रेनेज या होल का भी प्लांट लगा सकते हैं किसी भी पॉट या गमले में। इसका वीडियो भी मैं बना रखी हूँ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। ये एक छोटा सा च्यवनप्राश का डब्बा था जिसे मैंने प्लांटर का रूप दे दिया है। और ये बिसलेरी का छोटा सा बॉटल है जिससे मैंने टेन ओ क्लॉक प्लांट लगा के रखा है। अभी मेरे पास ज़्यादा प्लांट नहीं है, लॉकडाउन के कारण मैं नहीं ला पा रही हूँ, पर मैं पॉट्स रेडी करके रखी हूँ फॉर फ्यूचर।
अब इधर देखिए, इसमें भी मैंने जेड लगा रखा है। कोई भी डिज़ाइन या कोई भी कलर आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने ब्लैक सेलेक्ट किया है, आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, मल्टी कलर भी यूज़ कर सकते हैं। ये एक पानी का डिस्पेंसर था जिसे मैं अब यूज़ नहीं करती, तो मैंने इसमें क्रोटोन का प्लांट लगा दिया और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है इसमें और बहुत अच्छा डेवलप भी हो रहा है। ये बिसलेरी का बड़ा वाला बॉटल है, इसके ऊपर के हिस्से पे मैंने मनी प्लांट लगा रखा है, वो भी मैं दिखा दूँगी। ये नीचे का हिस्सा मैंने दो पीस में कट करके इसमें मैंने एक्जोरा का प्लांट लगा रखा है और ये बहुत सुंदर डेवलप हुआ है। तो आप कोई भी प्लांटर लगा बना सकते हैं और अपने घरों को सजा सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप महंगे महंगे पॉट्स में प्लांट्स लगाएंगे तभी आपके बालकनी सुंदर दिखेंगे या आपका गार्डन खूबसूरत दिखेगा। ये मैंने वारली लुक और इमोजीज का ड्राइंग किया है पॉट्स पर। आपको जो डिज़ाइन पसंद आए, जो आपको बनाने का मन करे, आप वो अपनी चॉइस से बना सकते हैं। एक बात का ध्यान रखिएगा कि आप कलर जो सेलेक्ट करेंगे वो परमानेंट कलर या एक्रेलिक का कलर यूज़ कीजिए। जो कैनवास या फिर कपड़ों पे यूज़ होता है वो कलर यूज़ कीजिए। टेम्परेरी कलर, वाटर कलर वगैरह ना यूज़ करें, क्योंकि अगर उस पर पानी पड़ेगा तो वो कलर पूरी तरह धुल जाएगा। तो देखा आपने सभी वेस्ट मटेरियल से मैंने किस तरह सजाया है गार्डन को। अब मैं आपको अपने किचन बालकनी दिखाती हूँ। ये सब भी वेस्ट मटेरियल से बना है। ये देखिए, ये भी बिसलेरी का बड़ा बॉटल है, छोट उसे मैंने कट करके बनाया है और इसमें सभी में मैंने प्लांट्स लगा रखे हैं। आप जैसा डिज़ाइन चाहे वैसा बना सकते हैं। इसमें मैंने nine o nine o'clock, ten o'clock सारे फ्लावर्स लगा रखे हैं। ये देखिए, बिसलेरी का बड़ा बॉटल का ऊपर का हिस्सा है जिसमें मैंने मनी प्लांट लगाया है। ये छोटे छोटे रसगुल्ले के डब्बे हैं, उसमें भी मैंने लगाया है प्लांट। और ये देखिए, च्यवनप्राश का एक डब्बा था, उसमें लगा दिया है मैंने प्लांट। और ये सारे पाँच लीटर के जो ऑयल का केन आता है उसे मैंने दो पार्ट में कट करके इसमें मैंने प्लांट्स लगाए हैं। देखिए, कुछ लोग कहते हैं कि प्लास्टिक के पुराने डब्बे में प्लांट्स का ग्रोथ अच्छा नहीं होगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि मेरे सारे प्लांट्स का ग्रोथ भी कैसा है और कितने सुंदर लग रहे हैं। छोटे छोटे डब्बे में ये पुराने ग्लास हैं मेरे, वो उसमें भी मैंने मनी प्लांट और कोई भी प्लांट पसंद आए वो आप लगा सकते हैं। बस एक ये नॉलेज ज़रूर रखिए कि किस प्लांट में, सॉरी, किस पॉट में कौन सा प्लांट खूबसूरत लगेगा। जैसे अगर कोई हैंगिंग प्लांट है तो उसे आप हैंग करने वाले उस छोटे से बिसलेरी का बॉटल में लगाइए। ये थोड़ा नॉलेज होना ज़रूरी है, तो आपके प्लांट्स बहुत खूबसूरत दिखेंगे।
अब मैं आपको अपने दूसरे बालकनी में लेके चलती हूँ। ये देखिए, ये मेरा मनी प्लांट, मैंने इसमें बड़ा सा मेरा गमला है, इसमें मैंने मनी प्लांट लगा रखा है। ये बहुत ही पुराना गमला है, दस से बारह साल पुराना गमला है। ब्लैक कलर का था, मैंने इसे नया लुक देने की कोशिश की। ये गमला भी देखिए मेरा किस तरह टूट गया है, लेकिन मैंने ऊपर के को कवर करके किस तरह डिज़ाइन बना के ट्राई किया कि एक नया लुक मिले। आप कोई भी डिज़ाइन देखिए, बटरफ्लाई, स्वान, जो डिज़ाइन पसंद आए आप बना सकते हैं अपने पसंद से, सभी खूबसूरत दिखेंगे। कलर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कीजिए, मैंने तो ब्लैक कलर सेलेक्ट किया है। तो सजाइए अपने प्यारे प्यारे पौधों को अपने गमलों में। कोई ज़रूरत नहीं है आपको महँगे पॉट्स ख़रीदने की, अगर आप चाहते हैं तो ला सकते हैं, लेकिन इस तरह से क्या होगा, प्लास्टिक का रीयूज़ भी होगा, रिसाइकिल होगा और आपके एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा होगा। ये मेरा देखिए हर तरह का, अभी मेरे पास प्लांट्स नहीं है, लेकिन मैं ये पॉट्स रेडी करके रखी हूँ कि जब भी मुझे समय मिले या मेरे प्लांट्स नए कुछ निकले तो इसमें ट्रांसप्लांट करके दूसरा प्लांट लगा दूँ। मैंने पैरेट का डिज़ाइन, पीकॉक, आपको जो मन करे वो बना सकते हैं। मैंने तरह तरह के डिज़ाइन, कहीं इमोजीज, कहीं warliart का लुक, कहीं बटरफ्लाई, जो पसंद है आप बना सकते हैं। आपका गार्डन बहुत खूबसूरत लगेगा। आपने मेरे पहले के भी वीडियो में मेरे गमले देखे होंगे कैसे पुराने और कैसे दिखते थे, और अब आप देखिए कैसे दिख रहे हैं, वही गमले हैं। मैंने इसमें डिज़ाइन बना करके इसे खूबसूरत लुक दिया है। और ये मनी प्लांट का भी जो है बहुत खूबसूरत, इसमें फ्लावर, कोई भी फ्लावर बना दीजिए कुछ भी, और बहुत खूबसूरत दिखेगा। तो है ना कितना आसान तरीका, घर की चीज़ों से आप अपने गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं और अपने गार्डन को नया लुक दे सकते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो आप ज़रूर लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि जो गार्डनर, गार्डन लवर हैं, जो प्लांट लवर हैं, वो भी अपने गार्डन को खूबसूरत बना सकें। जो किसी कारणवश वो महँगे पॉट्स नहीं खरीद पाते या नहीं खरीदना चाहते हैं, वो घर को चीज़ों को रीयूज़ करना चाहते हैं, तो इस तरीके से वो अपने घरों को सजा सकते हैं, अपने गार्डन को सजा सकते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर subscribe कीजिएगा। और कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं, और कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम, उसको भी मैं ज़रूर जानना चाहूँगी। मैं भी अपने वीडियो को अच्छा से अच्छा बनाना चाहती हूँ, आप लोग के लिए अच्छे से अच्छे वीडियो में बनाना चाहती हूँ, तो कोई सजेशन भी हो तो आप ज़रूर दीजिएगा प्लीज़। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Good bye and stay safe.